नमस्ते बच्चों, आज हम हमारे पाठ्यपुस्तक का नया पाठ सीखने जा रहे हैं, जो आपके विज्ञान से संबंधित है। शायद आपने ज़रूर उसके बारे में जानकारी भी हासिल की होगी। जी हाँ जिस की होगी। जी हाँ जिस तरह से छाता बारिश की, जिस तरह से छाता बारिश से हमें बचाता है, उसे OZONE जो है वो सूर्य से पृथ्वी पर जीवन बचाता है। तो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं OZONE परत पृथ्वी की एक ढाल इस पाठ के बारे में। बच्चों, आप जानते ही हैं कि संपूर्ण ब्रह्मांड पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जिसके ऊपर जीवन पनपना रहा है, क्योंकि इस पृथ्वी पर वायुमंडल के ठोस, द्रव एवं गैस के कणों से मिलकर बना हुआ है। आपको पता ही है, आपके इस पाठ के पहले पेज पर ही लिखा हुआ है कि वायुमंडल में अनेक प्रकार की गैसेस होती है, जैसे कि hydrogen, nitrogen, oxygen, carbon dioxide, neon, methane, इस तरह के वायु जो गैसेस है वो भरे हुए हैं। तो बच्चों, उस वायुमंडल में क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और ताप मंडल, इस तरह के चार भाग होते हैं। सबसे नीचे जो है वो होता है क्षोभ मंडल, और उस क्षोभ मंडल के ऊपरी भाग जो होता है वो होता है समताप मंडल, जिसमें ये OZONE लेयर यानी परत बनी रहती है। तो बच्चों, आज हम इसी OZONE के बारे में जानकारी हासिल करने जा रहे हैं। तो चलो बच्चों, आज हम हमारा पाठ दस OZONE परत पृथ्वी की ढाल, इस पाठ में क्या सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले OZONE परत कैसे बनती है, उसे पृथ्वी की ढाल क्यों कहा जाता है, यही पृथ्वी की ढाल किस कारण कमज़ोर पड़ रही है, उसका दुष्परिणाम की जानकारी आदि के बारे में आज हम इस पाठ में जानकारी हासिल करने जा रहे हैं। तो चलो बच्चों, आप अपने पाठ्यपुस्तक में जो लेसन है उसे अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। तो चलो बच्चों, अब हम पढ़ते हैं इस पाठ को। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है कि हमारी पृथ्वी के चारों ओर 20-25 किलोमीटर की ऊंचाई पर OZONE गैस की लगभग 40 किलोमीटर मोटी परत है।
समताप मंडल के नीचे की ऑक्सीजन सूरज की पराबैंगनी किरणों से विखंडित होकर OZONE में परिवर्तन हो जाती है। OZONE का निर्माण भूमध्य रेखा और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में सबसे अधिक होता है। तो बच्चों, यहाँ पर पराबैंगनी किरणें यानी ultra viral rays, ultra violet rays.
violet
Ozone oxygen का ही एक रूप है। प्रकृति में ऑक्सीजन तीन रूपों में पाई जाती है, ऑक्सीजन परमाणु, ऑक्सीजन अणु और OZONE अणु। OZONE परत ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनी हुई है। तो बच्चों, यहाँ पर जो पृथ्वी दिखाई दी है तो उसके वो तीन OZONE परत कैसी है, तो पृथ्वी है, OZONE लेयर है और वायुमंडल, इस तरह से आपको यहाँ पर दिखाया गया है। पृथ्वी के बीचों बीच सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, इसीलिए पराबैंगनी किरणें वातावरण में बहुत गहराई तक और बहुत अधिक मात्रा में पहुंचती है। ये पराबैंगनी किरणें OZONE गैस से मिलने के बाद विखंडित यानी टूटना हो जाती है और नई OZONE गैस का निर्माण करती है। OZONE की इस OZONE की इस प्रक्रिया से बड़ी मात्रा में वायुमंडल से और अधिक गर्मी सोख लेती है। सोख लेना यानी ऑब्जर्व करना और पराबैंगनी हाँ एब्जॉर्ब करना, सोख लेना यानी एब्जॉर्ब करना और पराबैंगनी किरणों के हानिकारक प्रभावों को काफ़ी हद तक कम कर देती है।
एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब करना।
तो देखा बच्चों, किस तरह से ये जो OZONE की परत यानी लेयर है वो हमें उस पराबैंगनी किरणों से किस तरह से बचाने का काम करती है। तो यहाँ पर जिस तरह से आपके टेक्स्ट बुक में चित्र दिया गया है कि पृथ्वी पर जो छाता दिया गया है कि उस तरह से बच्चों एक छाता जो हमें आ, हर प्रकार की समस्या यानी धूप हो, बारिश हो, इससे हमें बचाने का काम करती है। उसी तरह से ये OZONE परत यानी हमारी पृथ्वी का एक छाता है जो हम हमें सूर्य की आने वाली जो पराबैंगनी किरणें हैं उसे बचाने का ये काम कर रहा है। तो बच्चों देखो, आगे आप हम देख रहे हैं कि पृथ्वी की सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिसके चारों ओर के वायुमंडल में OZONE की परत का सुरक्षा कवच बना है। इसी सुरक्षा कवच के कारण पृथ्वी पर जीवन पनपना है। हजारों सालों से OZONE परत के कारण ही पृथ्वी के जीव जंतु और पेड़ पौधे सुरक्षित हैं। लेकिन अब हमारा यह सुरक्षा कवच कमज़ोर पड़ रहा है।
उसमें छेद हो रहे हैं। इन छेदों से प्रचंड प्रमाण में पराबैंगनी किरणें पृथ्वी तक पहुँच रही है, जिसके दुष्परिणाम दिखाई देने लगे हैं। अब वो कौन से दुष्परिणाम हैं जो पराबैंगनी किरणें इस OZONE परत को छेद कर पृथ्वी पर आने के कारण किस प्रकार के दुष्परिणाम इस पृथ्वी पर की हो रहे हैं, उसे कौन-कौन भुगत रहा है, इसके बारे में देखो अब आगे दिया है कि इसमें मनुष्यों और पशुओं को आँखों के रोग जैसे जैसे कि मोतीबिंदु और अंधत्व तथा त्वचा कैंसर का खतरा बढ़ गया है। OZONE परत की, की क्षति न OZONE परत की क्षति न केवल मनुष्य एवं पशुओं को हानि पहुंचाती है, बल्कि इससे फसलों की उपज कम हो सकती है और उनमें नए-नए रोग उत्पन्न हो सकते हैं। संक्षेप में परत की क्षति न OZONE परत की क्षति न केवल मनुष्य एवं पशुओं को हानि पहुंचाती है, बल्कि इससे फसलों की उपज कम हो सकती है और उनमें नए-नए रोग उत्पन्न हो सकते हैं। संक्षेप में कई कई तो सूरज की पराबैंगनी किरणें धरती पर जीवन को संभव बनाने और विकसित करने वाली हर वस्तु को नष्ट करती हैं। तो बच्चों, हमने यहाँ पर चित्र दिखाई है कि किस तरह से मोतीबिंदु है, आंखों के कैंसर्स हो रहे हैं, त्वचा कैंसर वाली हर वस्तु को नष्ट करती हैं। तो बच्चों, हमने यहाँ पर चित्र दिखाई है कि किस तरह से मोतीबिंदु है, आंखों के कैंसर्स हो रहे हैं, त्वचा कैंसर हो रहे हैं। उसी तरह से एक तरफ आपको मैंने दिया है कि किस तरह से OZONE परत के दुष्परिणाम हो रहे हैं, त्वचा कैंसर है, नेत्र कैंसर है, मोतीबिंदु हो रहे हैं, त्वचा की एल-, एलर्जी हो रही है, प्रतिरक्षक तंत्र में कमज़ोरी होने लगी है, यानी मनुष्य के जो पचन क्रिया जो है उसमें भी कमज़ोरी आने लगी है, फसल की उपज घटना शुरू हो रहा है, यानी इतने मेहनत से बनने वाले जो, अम, फसल है, किसान कर रहा है काम, लेकिन उस उपज को भी कमी महसूस हो रही है, वो घटते जा रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमने इस पराबैंगनी किरणें के आने से पृथ्वी पर इस तरह की समस्याएं यानी दुष्परिणाम सिर्फ मनुष्यों को नहीं तो इस पृथ्वी पर रहने वाले हर एक जीव जंतु वनस्पति पर असर कर रहा है।
अब हम आगे देखते हैं कि किस तरह से विज्ञान की प्रगति ने जहाँ हमें सुखद और आरामदायी ज़िंदगी दी है, वही इस प्रगति एवं सुख की अंधी दौड़ में हम नित्य प्रति कुछ ऐसे रसायनों का वायुमंडल में उत्सर्जन कर रहे हैं जो OZONE परत की क्षति पहुँचा रहे हैं। क्षति यानी नुकसान पहुँचा रहे हैं। उत्सर्जन का अर्थ है बाहर छोड़ना। तो इस तरह से बच्चों, अब हम जो पैराग्राफ पढ़ रहे हैं, परिच्छेद पढ़ रहे हैं, उसमें से हम देख रहे हैं कि आखिर इस OZONE परत को छेद क्यों हो रहे हैं, किस कारण हो रहे हैं, उसके बारे में अब हम यहाँ पर जानकारी ले रहे हैं। तो जैसे कि हमने कहा है कि विज्ञान की प्रगति ने यहाँ हमें सुखद और आरामदायी ज़िंदगी दी है, यानी विज्ञान ही यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि विज्ञान के कारण इस OZONE परत में किस तरह से नुकसान हुआ है। तो बच्चों देखो, OZONE परत को क्षति पहुँचा रहे हैं। इन रसायनों को सीएफसी अर्थात क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहते हैं। हमारे रेफ्रिजरेटरों और एयर कंडीशनरों में इनका उपयोग ज़्यादा मात्रा में किया जा रहा है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक कलपुर्जी की सफाई भी की जाती है। इसके अलावा आग बुझाने और दवाओं का छिड़काव करने में भी उनका अत्यधिक उपयोग होता है। तो बच्चों देखो, विज्ञान ने जो प्रगति की, हमें आरामदायी वस्तुएँ दी, जो हमें लाभदायक हुई है और जिसके कारण हम विज्ञान में और भी प्रगति करते रहे हैं। लेकिन हम ये भूल गए थे कि इन सब जो इलेक्ट्रिक चीज़ें हैं, जैसे कि हमारे रेफ्रिजरेटर है, एयर कंडीशनर है, यहाँ पर आपको चित्र दिखाई दिए हैं, रेफ्रिजरेटर है आपका, आ, किस तरह से हम उसे आ, जो फवार फवारा मारते हैं, उस तरह से दवाइयाँ छिड़कने वाले जो आ, स्प्रे होते हैं, उसमें भी सीएफसी नाम का जहरीला गैस भरा रहता है, जिसके कारण इस OZONE परत को नुकसान यानी हानि पहुँच रही है। तो बच्चों, तो कहते हैं जैसे कि विज्ञान जो है हमारे लिए लाभदायक तो हुआ, लेकिन एक तरफ से हमारे पृथ्वी के लिए जो हमारी OZONE लेयर है उसके लिए वो हानिकारक रहा है। जैसे कि सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा होता है और एक बुरा होता है, उसी तरह से विज्ञान का विज्ञान में भी इस तरह से कुछ हुआ है जो हमारे लिए लाभदायक हुआ, लेकिन हमारी जो सुरक्षा कवच है हमारी OZONE परत, उसके लिए वो हानिकारक रहा है। तो इस तरह से यहाँ पर सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण इस OZONE लेयर को छेद होने लगे, जिससे पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर आकर पृथ्वी पर अनेक प्रकार के दुष्परिणाम हो रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमने कारण ढूंढा कि OZONE परत को कम करने वाली यानी नुकसान यानी हानि पहुँचाने वाली प्रकार के दुष्परिणाम हो रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमने कारण ढूंढा कि OZONE परत को कम करने वाली यानी नुकसान यानी हानि पहुँचाने वाली कौन सी ऐसी चीज़ है, उस चीज़ के बारे में हमें यहाँ पर इस पार्ट में, इस पैराग्राफ में हमें पता चला है। अब हम आगे बढ़ते हैं। परमाणुओं को तोड़ सकता है। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि प्रतिवर्ष 10 लाख टन से अधिक सीएफसी वायुमंडल में पहुँच रही है और OZONE परत में छेद कर रही है। हमारी धरती के ध्रुवों के ठीक ऊपर OZONE में काफ़ी कमी ये आ चुकी है। दक्षिण ध्रुव पर अंटार्कटिका के पास OZONE परत में काफ़ी बड़ा छेद हो चुका है, जो संपूर्ण विश्व के लिए अत्यधिक चिंता का विषय है। तो बच्चों, आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ जो चित्र है वो भी उस बड़े छेद का, OZONE के छेद का एक क्लियर दिया है और उस बराबर उसी के नीचे मैंने जो आपको चित्र दिखाया गया है वहाँ पर पृथ्वी के वो जो काला छेद वहाँ पर दिखाई दे रहा है ब्लैक कलर का, वह जो है वही OZONE लेयर का सबसे बड़ा दक्षिणी ध्रुव पर अंटार्कटिका के पास जो काफ़ी बड़ा छेद है वही वहाँ पर दिखाई दे रहा है। और बराबर उसी के पास जो आपको चित्र दिखाई दे रहा है उसी चित्र में देखो किस तरह से OZONE लेयर जो है वो सीएफसी के कारण जहाँ पर OZONE लेयर में छेद आ गए हैं और उसी छेद में से सूर्य की पराबैंगनी किरणें किस तरह से धरती पर यानी हमारे पृथ्वी पर आ रही है, तो ये यहाँ पर इस तरह से दिखाई दिया है। और यहाँ पर जो सीएफसी के जो कण जो उसमें से निकल रहे हैं पर आप उसे इस तरह से यहाँ पर OZONE परत को किस तरह से नष्ट कर रहे हैं और पृथ्वी से किस तरह से वो सीएफसी का छिड़काव से या हम एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर ये जो हम यूज़ कर रहे हैं, उपयोग में ला रहे हैं, उसका नतीजा वो किस तरह से OZONE लेयर को किस तरह से ozone layer means ozone layer तक वो जा रहे हैं और उसे तोड़ने का काम कर रहे हैं। तो यही यहाँ पर इस चित्र में दिखाने का काम किया हुआ है बच्चों। अब बच्चों हम इस पाठ का जो आखिरी भाग है उसे अब हम पढ़ते हैं। तो जिस तरह यहाँ पर देखो सी एफ सी दीर्घकाल यानी डेढ़ सौ वर्ष तक वायुमंडल में वायुमंडल में बनी रहती है। इसकी खोज 1930 में की गई थी। उन्नीस सौ चौहत्तर में अमेरिका वैज्ञानिकों ने इससे OZONE परत नष्ट होने की बात पता लगाई। सन उन्नीस सौ सैंतीस सन उन्नीस सौ सैंतीस में अमेरिका ने अंटार्कटिका में OZONE परत की हुई नुकसान का पता लगाने के लिए एक जासूसी विमान भेजा। इस अध्ययन से पता चला कि OZONE परत में छेद काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और संयुक्त राज्य अमेरिका से चार गुना बड़ा हो गया है। इस संबंध में विश्व भर के विकसित देशों के वैज्ञानिकों के सम्मेलन हो चुके हैं। इस संकट से छुटकारा पाने के लिए सीएफसी का उत्पादन रोकने और इसका नया हानि रहित विकल्प ढूँढने का निश्चय किया गया है। OZONE परत में छेद की समस्या की गंभीरता इसी बात से प्रकट होती है कि इस संबंध में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई पृथ्वी बचाओ सम्मेलन आयोजित हो चुके हैं। सम्मेलन के प्रतिभागियों ने पृथ्वी को हरा भरा और प्रदूषण रहित बनाने का संकल्प लिया है। साथ ही सीएफसी का उत्पादन और उपयोग शीघ्र शीघ्र रोकने पर बल दिया है। विकसित देशों ने अपना समर्थन देने के साथ-साथ धनराशि जुटाने में भी धनराशि जुटाने में भी बढ़ चढ़कर उत्साह दिखाया। आशा है कि निकट भविष्य में सीएफसी का उत्पादन बंद करके इसका हानि रहित विकल्प खोज लिया जाएगा। वैज्ञानिकों के सामने यह सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि OZONE परत की क्षति का मुद्दा सीधे तौर पर पृथ्वी पर जीवनधारियों के अस्तित्व से जुड़ा हुआ है। तो बच्चों, यहाँ पर ये डेढ़ सौ वर्ष पूर्व की यहाँ पर वायुमंडल में बनी रहती है सी एफ़ सी दीर्घ काल तक रहती है, लेकिन उससे जो हानि पहुंचाई गई है और जिस तरह से यहाँ पर संयुक्त राज्य ने यहाँ पर उसके ऊपर जो गंभीरता उत्पन्न की और सी एफ़ सी पर रोक लगाने के लिए और उसके बदले दूसरा गैस यूज़ कर ऐसे रेफ्रिजरेटर तथा एसीज़ वगैरह जो हैं, जो हम मशीनरी यूज़ करते हैं, दवाइयाँ छिड़काव करते हैं, उससे छुटकारा पाने के लिए इस जिसके कारण हमारे OZONE परत को कोई हानि न पहुँचे और सूर्य की पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर न आकर, न आए और इस पृथ्वी के ऊपर जितनी जीवधारी हैं, उसका अस्तित्व कायम स्वरूपी बनाए रखने के लिए इसमें विज्ञान ने भी आज प्रगति की है और इस सीएफसी को बंद कर अब अलग प्रकार की जो OZONE लेयर को हानि न पहुँचे ऐसे गैस का वहाँ पर उपयोग किया जाता है, जिससे इस OZONE परत में बहुत काफ़ी मात्रा में सुधार हो चुका है। और इस तरह से यहाँ पर हम अगर कहें कि कई लोग यहाँ पर कहते हैं कि ये OZONE लेयर के कम होने के कारण जो तापमान बढ़ गया है और उससे जो पेड़ लगाएँ, ये सब, ये बहुत सारी समस्याएँ अलग हैं। बच्चों तो हमारे विज्ञान की जो प्रगति हो रही है, उस विज्ञान में हमारे वैज्ञानिकों ने इसके ऊपर भी हल ढूंढ लिया है और इस OZONE लेयर को जो है, उसे फिर से उस परत को, OZONE परत को जैसे के वैसे बनाने का काम आज हमारे वैज्ञानिक कर रहे हैं। और आज हम जो रेफ्रिजरेटर तथा एसी जो हम एयर कंडीशन यूज़ कर रहे हैं, उसमें भी एक सी एफ़ सी न होकर अलग प्रकार की गैस जो है, वायु जो है, उसका उपयोग किया जाता है, जो हमारे OZONE लेयर को प्रभाव या हानि नहीं पहुंचाती है। तो बच्चों, इस तरह से ये OZONE परत पृथ्वी की एक ढाल, आपको, आप पता चला है कि शुरू में ही हमने आपको बताया था कि OZONE कैसे बनता है, किस तरह से बना है, इस OZONE के कारण कौन-कौन सी हानियाँ इस पृथ्वी पर हो रही है। तो वो भी हमने देखे कि किस तरह से मनुष्य, पशु तथा जो वनस्पति यानी फ़सलें हैं, उन्हें भी किस तरह से हानि हो रही थी, हो रही है। और इस, इसके कारण भी हमने ढूंढे हैं विज्ञान की प्रगति के कारण कि मनुष्य ने किस तरह से OZONE को हानि पहुंचाने का काम किया है। और इसके ऊपर हमने जो सी एफ़ सी जो हैं, उससे भी हमने छुटकारा पाने के लिए हमारे वैज्ञानिकों ने काम किया हुआ है। तो इस तरह से हमारा यह पाठ जो है, OZONE परत पृथ्वी की एक ढाल। तो बच्चों, आपको ज़रूर पता चला होगा कि क्यों इस OZONE लेयर को पृथ्वी की ढाल कहा गया है। पता चला है ना? तो ज़रूर आप उस बारे में लिख सकते हैं। इस पाठ को आप अच्छी तरह से पढ़िए और इसके बारे में और अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं, क्योंकि आपके साइंस में भी इस तरह का OZONE के बारे में जानकारी वाला लेसन है, जिसमें आप और अधिक जानकारी हासिल कर इस पाठ को बहुत बेहतर तरीके से समझकर उसके क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट कर सकते हैं या लिख सकते हैं। तो बच्चों, हमारा पाठ यहीं पर ख़त्म होता है। धन्यवाद।